हेलो फ्रेम्स तो कैसे हैं आप लोग आज हम बढ़ेंगे वह उधिशे और योजना है यानी की बांध डैम इन इंडिया इसमें हम डिस्कस करेंगे कि कौन सा बांध नदी पर बना है तो लेस्ट टाट तो से पहले दामदर नदी परियोजना घाटी परियोजना बेस बैंकॉल में दामदर घाटि है। वह पर दामदर प्रयोजना ऊजीए मत्वावा है उस दामदर नदी दूसरा है बाकडा नंगल प्रियोजना जो कि पुंजाब में है इसमें जो नदी का यूज किया गया है वो है सतलुज नदी जो कि मान सरोगर से निकलती है जो इसमें इसका एक इसका जो डैम है वो बिलासपुर में है जो कि हिमाचर प्रदेश में है जिसे गोविंद सागर एक हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी लेक है आर्टिफिशल तो नेक्स्ट हम जो नेक्स्ट पढ़ेंगे हम कोसी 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 नदी जो है बिहार में बहती है और इसको सौरो आफ बिहार भी का जाता है और कोसी परियोजना जो है बिहार में बनी है कोसी परियोजना अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे हीरा कुंड परियोजना हीरा कुंड परियोजना जो है हमारी वो है महानदी पे बनी हुई और जो की है उडिसा में हीरा कुंड जो परियोजना है वो भारत का सबसे बड़ा और यह बना है ओडिसा में और इसकी जो में नदी है वो है महा नदी सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जो है भारत का और इसकी जो लंबाई है चार पॉइंट इसकी जो उचाई है वह है सिक्स्टीवन मेटर तो जो नेक्स्ट उम पढ़ेंगे वह है मियूरक्षी परियूजना जो कि मियूरक्षी नदी पर बनी है उगो Cand पढ़ेंगे अर्विम्द बादबान पर्योजणा में जो प्लेक्ट हैं दोनों उतर प्रेश और माध्यप्रदेश दोनों को है और यह पनी है मद्यप्रदेश पे रिहंद नदी पे रिहंद बांध परियोजना अब अगली हम पढ़ेंगे गंदक नदी परियोजना गंदक जो की बिहार और उतरप्रदेश बिहार और उतरप्रदेश दोनों में इससे प्रॉपिट होता और गंदक नदी पर प्रियोजना है यह गंडक नदी प्रियोजना है यह भीयार और यूपी में इसका मैक्सिम्म यूज है अगला हम पढ़ेंगे तीहरी बान प्रियोजना तीहरी बान जो है उत्रा खंड में है और यह इंडिया का सबसे उंचा वांद है को सबसे मक्या थीयोजना हैसे का यह वना कि यह सबसे उंचा बांध है